जिसको आपकी कदर नहीं उसके साथ जबजस्टी रहने से बेहतर है कि उसको इच्चत के साथ छोड़ दिया जाए अपने समय और अपने सब्दों के प्रयोग में कभी लापरवा ही नहीं बरते क्योंकि ये ना ही तो वापस आते है और ना ही वापस मोका देते है कोई भी इंसान अपनी जुबान और अच्छे कर्मों से पहचाना जाता है क्योंकि अच्छी बाते तो दिवार उपर भी बहुत लिखी होती है यदि आप सफलता आसिल करना चाहते है तो बहाना बनाना छोड़ दो कुछ बाते समझाने पर नहीं बल्कि अपने उपर बेत जाने के बाद ही समझाती है सरल व्यक्ति के साथ किया गया छल आपकी बरबादी के सभी द्रार खोल देता है चाहे आप कितने भी बड़े सत्रंज के खिलाडी क्यों ना हो दुनिया में दो ही सच्चे ज्योतिस है मन की बात समझने वाली मा और भविश्य को पहचानने वाले पिता काम ना करने के लाख वज़ टोंड सकते हो तो फिर एक वज़ भी टोंड लो काम करने की आप से लोगों के अपेक्साओं का कोई अंत नहीं है जहां आप चुके वहीं पर लोग बुराए निकाल लेते हैं और पिछली सारी अच्छाईयों को भूल जाते हैं इसलिए अपने कर्म करते चलो लोग आप से कभी भी संदूष्ट नहीं हो पाएंगे अच्छे काम करते रहिए चाहे लोग तारिफ करे या ना करे आधी से ज़्यादा दुनिया सोती रहती है सूरज फिर भी उपता है और रोशनी बाटता है अगर वो आपको याद नहीं करते तो आप याद कर लीजिए रिष्टेनी भादे वक्त मुकाबला नहीं किया जाता चिंता चिता के समान होती है आप महिनों काम करके उतना नहीं ठकते जितना क्रोथ और चिंता से एक पल में आप ठक जाते है जिन्दगी में हम कितने गलत है या सही सिर्फ दो लोग ही जानते है आत्मा और परमात्मा जब जल गंदा हो तो उसे हिलाते नहीं है बल्कि उसे सांथ छोड़ देते है जिससे गंदकी अपने आप नीचे बेठ जाए उसी प्रकार जीवन में परेशानी आने पर बेचेन होने की वज़ाए सांथ रह कर विचार करे हल अवस्य निकलेगा याद रखना अगर बुरे लोग सिर्फ समझाने से समझ जाते और सुतर जाते तो बांसरी बजाने वाला कभी महाभारत नहीं होने देता एक बात सदा याद रखना सुख में सब मिलते है लेकिन दुख में सिर्फ अगवान मिलते है बुरे कर्म करने नहीं पढ़ते हैं, हो जाते हैं, और अच्छे कर्म होते नहीं करने पढ़ते हैं, सुख और दुख अपने नसिब से मिलता है, अमेरी गरीबी से इसका कोई लेना देना नहीं, रोने वाले महलों में भी रोते हैं, और किस्मत में खोसिया हो, तो छोपडी मे बिहासी गूझती है, अगर लोग आप से नपरत करते हैं तो इसकी दो कारण हो सकते हैं, या आपमें कुछ ऐसा है जो वो पसंद नहीं करते, या तो आपमें कुछ ऐसा है जो उनमें नहीं है, आप चाह कर भी अपने प्रती लोगों की धारना को कबी नहीं बदल सकते, इसलि उस इंसान से हमेशा दूरी बनाए रखे जिसे खुद की गलती नजर ही ना आती हो ना थ्यार से मिलती है ना अधिकार से मिलती है दिलों में जगः तो हमारे व्यवार से मिलती है